इन पलकों के पीछे है कितने सपने हो, दिल चाहे हो जाए वो सारे अपने, जाग जाग जाए ये मन में आशा निराशा के बादल, दिलासे का सूरज हो, खुशियों की किरणें बनके हमेशा चमकेंगी दामन में तेरे हो। मंशा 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 मंशा।
पापा, इस सजा को मैं इनाम समझ के निभाऊंगी।
मंशा के दिल में भी तुम्हारे लिए प्यार जरूर पैदा होगा।
अब आपके मन के आईने में एक बेहद साफ सुथरा इंसान है।
तुमने भावनाओं में बहकर जो कुछ भी किया है उससे न सिर्फ हम सबको दुख हुआ है बल्कि हमारी इज्जत की भी धज्जियां उड़ाई हैं।
वो Vinay का कातिल यहाँ आया था।
मेरे छोटे भाई Vinay Khanna का कातिल हमारे घर तक पहुंच गया। आप लोग कर क्या रहे हैं?
Rohit, somebody is trying to kill Manshaa.
What? मेरे दिल में Vinay की यादें इस तरह बसी हुई हैं कि इसका कोई भी कोना खाली नहीं है।
क्या सोच रहे हैं आप?
अब रह क्या गया है सोचने के लिए? बस समझ में नहीं आ रहा कि ये सब कैसे हो गया। मंशा को जब विदा किया था तो भगवान से मंशा के लिए दुनिया की सारी सुख, सारी खुशी की कामना की थी मैंने।
पर भगवान के आगे किसी के नहीं चलती ना, ये मैं जानती हूँ, समझती भी हूँ, पर फिर भी मुझे भगवान से शिकायत है।
क्या होगा मंशा का? अभी उम्र ही क्या है उसकी, कैसी उदासी में डूब गई है वो। मेरा तो जी चाहता है मैं उसे अपने पास बुला लूं, यहाँ हमारे घर, हमारे पास।
कहा तो था मैंने मंशा से, पर शायद मंशा को मेरी इस बात का एहसास ही नहीं हुआ। और आशा जी ने मैं कहा कि मंशा वहीं रहेगी उनके पास। मंशा ने जो थोड़ी बहुत खुशियां पाई थी Vinay के साथ थोड़ी देर के लिए, वो पल, वो यादें उसी घर से जुड़ी हैं।
वो पलों को वहाँ ढूंढेगी तो और दुखी हो जाएगी, और यादों के सहारे जीना इतना आसान नहीं होता।
हाँ, पर यादों को मिटाना भी तो इतना आसान नहीं है।
पर मंशा का दुख, उसकी उदासी मुझसे देखी नहीं जाती।
जब बुआ की शादी हुई थी वो कितनी खुश थी। अब बुआ की शादी फिर से कर लो, वो फिर से खुश हो जाएगी।
काश मुझे इन लकीरों को पढ़ना आता। कहते हैं कि इंसान की जिंदगी के सारे उतार चढ़ाव इन चंद लकीरों में ही छुपे रहते हैं। Vinay, ये हमारा बच्चा है ना, बहुत शरारती हो गया है। मैं उसकी हलचल भी महसूस करती हूँ, एक अजीब सी खुशी मिलती है। लेकिन इस खुशी में आज तुम नहीं हो, इतने दूर चले गए हो कि पर मेरे दिल में तुम हमेशा के लिए बस चुके हो। जानते हो, आज मेरी गोद भराई है, तुम्हारी बहुत याद आ रही है। Vinay, हमारा बच्चा इस दुनिया में आएगा ना तो तुम्हारे बारे में सब कुछ जानता होगा, क्योंकि वो यहाँ मेरे दिल की सारी बातें सुनता होगा, क्योंकि मेरे दिल में तो सिर्फ तुम्हारा ही नाम गूंजता है, Vinay, सिर्फ Vinay.
मम्मी जी, ये साड़ी और कंगन मंशा के लिए, और मैंने मिठाई और नारियल भी मंगवा लिया। और कुछ तो नहीं चाहिए?
नहीं बस, काश Vinay जिंदा होता। इस गोद भराई की रस्म का रंग ही कुछ और होता है ना?
मम्मी जी, आप ही तो कहती हैं कि किस्मत पर तो किसी का बस नहीं चलता।
हाँ, वक्त कहाँ ठहरता किसी के लिए, जाने वाला तो बस चला जाता है।
मम्मी जी, मैं आपका दुख समझ सकती हूँ, पर भगवान जब दुख देता है तो उसके साथ उम्मीद की एक किरण भी तो जगा देता है। और मंशा का ये आने वाला बच्चा हम सबके लिए उम्मीद ही तो है। और आज हम उसी बच्चे और उसकी माँ के लिए मंगल कामना की पूजा ही तो कर रहे हैं।
हाँ, इस वक्त इन मंगल कामनाओं और शुभकामनाओं की मंशा से ज्यादा और किसको जरूरत है। कविता, तुमने मंशा के भाई भाभी के लिए मिठाई के डिब्बे मंगवा लिए ना?
मम्मी जी, आपकी ये बड़ी बहू अब वाकई बड़ी हो गई है, अपनी जिम्मेदारियां अच्छी तरह से समझती है।
अच्छा ठीक है, आज के बाद मैं कभी नहीं पूछूंगी।
लेकिन मम्मी जी, मुझे आपसे कुछ पूछना है। आपने पापा और Vijay को आज पूना जाने से रोका क्यों नहीं, जब हम घर में मंशा की गोद भराई की रस्म करने जा रहे हैं?
तुम्ही ने तो कहा था ना कि ये रस्म सिर्फ औरतों के लिए है, आदमियों का इसमें कोई काम नहीं होता।
वैसे भी ये रस्म सिर्फ औरतों के लिए होती है, शगुन की रस्म है। सात महीने आराम से गुजर गए, आने वाला वक्त भी अच्छी तरह से गुजर जाए और बच्चा एक शुभ मुहूर्त में इस दुनिया में आए, बस इसी की कामना के लिए।
मम्मी जी, हमारे रीति रिवाज भी कितने प्यारे होते हैं ना, रिश्तों को एक डोर में बांधे रखते हैं।
हाँ अच्छा सुनो, तुम ये कंगन और साड़ी मंशा को दे देना और कहना जल्दी से तैयार हो जाए, मेहमानों के आने का वक्त हो रहा है ना।
मम्मी जी, आज मैं मंशा को अपने हाथों से तैयार करूंगी। मंशा,
भाभी,
आज तो तुम्हारे चेहरे पे एक बहुत ही अच्छी सी चमक है, बहुत ही खूबसूरत लग रही हो। ऐसा लग रहा है जैसे खुशियों के एहसास ने तुम्हें अपना लिया हो। वैसे पता है, किसी ने बिल्कुल सही कहा है कि जब औरत माँ बनने वाली होती है ना, तो उसमें एक नया रंग, नया रूप, एक नई सी ताजगी आ जाती है। एक मिनट रुको, मैं तुम्हें काला टीका लगा देती हूँ, कहीं किसी की नजर न लग जाए।
<laughs> भाभी, मुझे किसी की नजर नहीं लग सकती। आपका प्यार जो है मेरे पास और माँ पापा का आशीर्वाद भी है, मुझे किसकी नजर लग सकती है?
तुमने बिल्कुल ठीक कहा मंशा, अपनों का प्यार, बड़ों का आशीर्वाद, अगर ये हमारे साथ हो ना तो बस फिर किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती। यही सब तो हमारी रक्षा करता है।
भाभी, माँ की ममता में इतनी शक्ति होती है कि उसे दुनिया की कोई भी बुरी नजर नुकसान नहीं पहुंचा सकती। भाभी,
मंशा, आज मैं तुम्हारे पास अपनी एक इच्छा लेके आई हूँ।
अगर आपकी इच्छा मुझसे जुड़ी है तो वो इच्छा मेरी हुई, और अपनी इस अनजानी सी इच्छा के बारे में ज़रूर जानना चाहूँगी। बताइए।
मंशा, ये तो तुम अच्छी तरह जानती हो कि माँ की ममता क्या होती है। तुम ममता के एहसास को तो महसूस कर चुकी हो। माँ अपने होने वाले बच्चे के लिए खुशियों की कामना करती है, उसके लिए सपने देखती है, उस नन्ही सी जान के साथ बहुत सारी एक्टिविटीज़ के बारे में सोचती है। और मुझे पूरा पूरा विश्वास है कि तुम्हारा और Vinay का ये सपना ज़रूर पूरा होगा। लेकिन आज मैं तुमसे वो मांगने आई हूँ जिसके लिए हर माँ का दिल तड़पता है।
भाभी, आप मांग कर तो देखिए, मेरी खुशी पर आपका पूरा हक है। और आप ही ने तो कहा था कि मेरी खुशी आपकी अमानत है जिसे सिर्फ और सिर्फ आप ही संभालेंगे। फिर ये संकोच कैसा?
आप मांग कर तो देखिए।
मंशा, जब तुम्हारा बच्चा होगा और तुम उसे लेकर घर आओगी तो सबसे पहले उसे अपनी गोद में, अपनी बाहों में मैं ही उठाऊंगी।
जरूर भाभी, ये तो आपका हक है। इसलिए नहीं कि आपने उसको जिंदगी दी है, बल्कि इसलिए कि एक माँ की ममता उसे चाहती है।
अच्छा, तुम अपना हाथ दिखाओ। ये तुम्हारे लिए और ये साड़ी भी तुम्हारे लिए। अच्छी है ना?
बहुत अच्छी है भाभी।
<laughs> मंशा, तुम्हें आज मैं अपने हाथों से सजाऊंगी। <laughs> चलो।
अरे रेणु,
हेलो, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, ठीक है।
मंशा अंदर है।
हाँ मम्मी जी, मैं अभी आती हूँ।
ओके, नमस्ते, आइए आइए, नमस्ते नमस्ते, आइए।
कैसे हैं?
कितनी प्यारी लग रही है ना मंशा।
हाँ, मुस्कुरा भी रही है, पर अपने अंदर की उदासी को तो नहीं छुपा पा रही।
हाँ, पर आप सबका बड़ा साथ है उसको। हम तो यही सोच के निश्चिंत रहते हैं कि मंशा इतना प्यार करने वाले लोगों के बीच रहती है।
पर हम सबका प्यार Vinay के प्यार की कमी को तो पूरा नहीं कर सकता।
हाँ, जीवन साथी का साथ और उसका प्यार अगर छूट जाए तो लाखों लोगों से घिरे होने के बावजूद भी अकेलापन तो घेर ही लेता है। कल रात को ही मैं और अशोक मंशा के अकेलेपन के बारे में बात कर रहे थे तो निखिल ने अपने भोलेपन में एक भोली सी बात कह दी। उसने कहा कि मम्मी, मंशा बुआ की जब शादी हुई थी वो कितनी खुश थी। पापा, हम बुआ के लिए नया दूल्हा लाएंगे, फिर बुआ रोएगी नहीं।
मैं आती हूँ अभी।
Now I'm losing my patience. अब मुझसे और इंतजार नहीं होता।
मैडम, मुझे थोड़ा सा वक्त और दे दीजिए।
रघु, मेरे पास वक्त ही तो नहीं है। देखो, मैं अगर चाहूं तो तुम्हें एक पल में इन सलाखों के पीछे खड़ा करवा सकती हूँ, पर नहीं, मैं ऐसा नहीं कर रही हूँ। क्यों? क्योंकि मुझसे मंशा की इतनी सी भी खुशी बर्दाश्त नहीं होती। अब तुम कहोगे कि Vinay के मरने के बाद मंशा की जिंदगी में दुख ही दुख है, लेकिन रघु, मंशा अब मां बनने वाली है। उसकी गोद में Vinay का बच्चा खेलेगा। नहीं रघु, नहीं, मंशा को मारना ही होगा। तुम्हें मंशा को मारना ही होगा।
मैडम, कोशिश तो कर रहा हूं, पर लगता है कि मंशा ऊपर वाले से अपनी उम्र कुछ ज्यादा ही लंबी लिखवा कर आई है।
रघु, मैं कोई बहाने नहीं सुनना चाहती। और तुम जो मंशा के घर पे गए थे ना, पुलिस को उसकी पूरी पूरी रिपोर्ट मिल चुकी है। पुलिस मुझसे पूछताछ कर रही थी। मैंने कुछ कहा तो नहीं इस बार, लेकिन अगली बार की गारंटी नहीं दे सकती हूँ। देखो रघु, Vinay के मरने के बाद मेरी जिंदगी की कोई मायने ही नहीं रह गए, इसलिए मुझे चाहे बड़ी से बड़ी सजा मिल जाए, मुझे मंजूर है। बशर्त यह है कि मुझे मंशा की मौत की खबर सुनने को मिल जाए, वरना Vinay के मर्डर के जुर्म में तुम्हारी फांसी की खबर सुनकर भी मैं काफी खुश हो सकती हूँ।
मैडम, मंशा की मौत की खबर आपको बहुत जल्द मिल जाएगी। ये आपसे रघु का वादा रहा।
अरे भैया और कितनी देर लगेगी?
सर दस मिनट और लगेगा।
अरे क्या दस मिनट दस मिनट लगा रखा है तुमने?
क्या कह रहा है ये?
अरे फिर से दस मिनट कह रहा है।
अरे पिछले एक घंटे से दस मिनट दस मिनट कर रहा है। जिस दिन जल्दी होती है उसी दिन ये सब होना होता है। मंशा की गोद भराई और ये
पापा आपको मालूम है कविता क्या कह रही थी फोन पे?
क्या?
कह रही थी only women no man allowed.
<laughs> आज तो दिन भर मंशा के लिए सिर्फ आशीर्वाद ही निकलता रहा। ईश्वर उसको और उसके बच्चे को सही सलामत रखे। नहीं
एक मिनट। हेलो,
ये आपने अच्छा नहीं किया।
कौन बोल रहा है?
कौन बोल रहे वो छोड़ो, और क्या बोल रहा हूं उस पर ध्यान दो।
कौन हो कौन तुम?
रोको मत। याद है ना, कुछ महीने पहले तुम्हारे घर में एक बहुत बड़ा हादसा हुआ था, उससे डरना सीखो। और तुम लोगों ने जो मेरे लिए पुलिस में अपनी कंप्लेंट की है ना, वो मुझे बहुत पसंद नहीं आई।
क्या धमकी धमकी दे रहे हो तुम मुझे?
हाँ धमकी दे रहा हूं और धमकी ही दे रहा हूं। और सुनो, एक बात अपने भेजे में अच्छी तरह से उतार लो। अगर अपने परिवार की सलामती चाहते हो तो आइंदा पुलिस के साथ अपने ताल्लुकात बढ़ाना बंद कर दो, समझे?
हेलो हेलो,
तो कौन था बेटा?
वही कातिल था, धमकी दे रहा था।
क्या कह रहा था?
और क्या पापा, इसी वक्त पुलिस को फोन करना चाहिए।
नहीं, कोई कोई जरूरत नहीं है, कोई जरूरत नहीं है।
वो कह रहा था पापा, वो धमकी दे रहा था।
बस पुलिस को फोन करने से क्या हमारा Vinay वापस आ जाएगा? हैं बेटा, हम और नुकसान बर्दाश्त नहीं कर सकते। प्लीज प्लीज नहीं, प्लीज।
लेकिन पापा पुलिस को फोन तो करना।
कितना और समय लगेगा?
ये लो मंशा, जूस पियो।
नहीं रिया, मन नहीं कर रहा।
मम्मी ने मुझसे कहा है कि जब तक तुम ये जूस खत्म नहीं करती मैं यहाँ से नहीं जाऊँ।
लेकिन रिया सुनना, मेरा मन नहीं करता, प्लीज।
मैंने तुझसे पूछा तेरा मन कर रहा है या नहीं, लेकिन मेरे होने वाले भतीजे या भतीजे का तो मन कर रहा होगा ना। जल्दी से पियो।
रिया प्लीज।
मंशा खत्म करो, पूरा ग्लास खत्म करो। गुड। क्या हुआ?
रिया, रिया, रिया दर्द कर रहा है।
आराम से, आराम से लेट जा। बहुत दर्द कर रहा है?
हाँ।
एक मिनट मंशा, बस रिलैक्स। मम्मी, मंशा ले ले जा, ले जा आराम से। मामा मामा जल्दी आओ, मामा जल्दी आओ। बस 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 मंशा आराम से लेटो, आराम से लेट जाओ।
मंशा क्या हुआ बेटा?
मंशा,
मंशा मुझे लगता है इसको लेबर पेन हो रहा है। जल्दी से Vijay को फोन करो, देखो वो कहाँ पहुंचा है।
जी मम्मी जी।
मंशा बस बस अभी चलती हूँ। मंशा बस बस अभी चलती हूँ। मंशा मंशा बेटा मंशा बस बस अभी चलती हूँ। मंशा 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 बस बस अभी चलती हूँ। मंशा
मम्मी जी, Vijay का तो फोन नहीं लग रहा, स्विच ऑफ है।
तुम्हें कुछ करो। मंशा बस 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 बेटा। मंशा बस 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 बेटा। मंशा
हाँ Rhea, क्या हुआ?
Rohit, मंशा की तबीयत बहुत खराब हो गई है, उसे हॉस्पिटल लेके जाना है।
What? Don't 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 मैं पहुंच रहा हूँ।
Thanks, bye.
Okay bye.
बस मंशा बस
बस रिलैक्स, सब ठीक हो जाएगा।
मंशा रिलैक्स मंशा, कुछ नहीं होगा।
मंशा बस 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 बस
मंशा मंशा
बस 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 बस
मंशा
Manshaa, Rhea,
क्यों आए हो तुम?
Manshaa, Manshaa relax.
Rohit
Rhea
हाथ मत लगाना मंशा।
माँ प्लीज।
ji please.
रिया इसे बोले चला जाए यहाँ से।
मामा प्लीज। मामा देखो, हमें इस वक्त Rohit की बहुत जरूरत है। मामा प्लीज। Rohit तुम मंशा को हॉस्पिटल लेके चलो।
रिया पर
मंशा चलो आराम से।
Manshaa please
बस मामा प्लीज प्लीज मामा मामा प्लीज
relax. Manshaa.
बस आराम से।
दिल के दो राहे पे कैसी है मुश्किल, एक मन कहे रुक एक मन कहे तू चल। मंशा मंशा मंशा, इन पलकों के।